प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फिट इंडिया मुहिम के तहत नगर निगम धर्मशाला में शहर के विभिन्न वार्डों में ओपन एयर जिम बनाए गए हैं, जिनमें से कई उपकरण टूट चुके हैं, जिन्हें निगम द्वारा यूरोपियन स्टैंडर्ड के उपकरणों से रिप्लेस किया जा रहा है। नगर निगम की माने तो युवाओं को फिटनेस के प्रति प्रेरित करने और नशे से दूर करने की पहल के चलते शहर के सभी वार्डों में ओपन एयर जिम स्थापित किए गए थे, जिनमें अब यूरोपियन स्टैंडर्ड के उपकरण लगाए जा रहे हैं। यही नहीं, बच्चों के मनोरंजन के लिए भी पार्क में झूले व अन्य उपकरण भी लगाए जा रहे हैं। नगर निगम ये सब कार्य अपने बजट से कर रहा है, जिस पर दो दशमलव बीस करोड़ रुपए की राशि व्यय की जा रही है। नगर निगम का कहना है कि ओपन एयर जिम का सभी को लाभ उठाना चाहिए, क्योंकि वर्तमान कोरोना काल में खुद को फिट रखना बेहद जरूरी है। नगर निगम धर्मशाला के मेयर देवेंद्र जग्गी ने कहा कि शहर में चौदह स्थानों पर ओपन एयर जिम युवाओं को नशे से दूर रखने और फिटनेस के प्रति प्रेरित करने को लगाए थे। इनमें से कई उपकरण टूट चुके हैं, जिन्हें अब यूरोपियन स्टैंडर्ड के उपकरणों से रिप्लेस किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त बच्चों के मनोरंजन के लिए पार्क में झूले व अन्य उपकरण लगाए जा रहे हैं। इन सब पर दो दशमलव बीस करोड़ रुपए की राशि खर्च होगी, जो कि नगर निगम द्वारा अपने बजट से व्यय की जा रही है।
म्यूनसिपल कॉरपोरेशन अपने एरिया में और कॉरपोरेशन के थ्रू ही हम लोगों ने लगभग चौदह लोकेशन पे ओपन एयर जिम इक्विपमेंट रखे हुए हैं। और ये इसलिए हमने ये हाउस में अप्रूव करके इसलिए किया गया था ताकि जो हमारे नौजवान हैं नशे से दूर रहें और अपने हेल्थ कॉन्शियस के तहत अपनी सेहत का ख्याल रखते हुए एक्सरसाइज करें, बुज़ुर्ग करें और महिलाएँ करें। तो इसके चलते हमने चौदह लोकेशन पे ये किए थे और अभी हमने जो वार मेमोरियल है उसके ऊपर जो पार्क है उस पर जो पुराने जिम इक्विपमेंट थे, जो ओपन एयर थे, जो टूट चुके थे, उनको निकाल के रिप्लेस करके हम लोग जो यूरोपियन स्टैंडर्ड के हैं उनको लगाने जा रहे हैं। और जो पुराना पार्क था हमारा उस पर हम प्ले इक्विपमेंट, बच्चों के इक्विपमेंट लगा रहे हैं खेलने के लिए। और ये लगभग दो करोड़ बीस लाख के करीब इसका बजट था, जो कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने अपने फंड से किया था। और हमने ये पूरे ही सभी वार्डों में, शहर के हर जगह, हर वार्डों में हमने ये जिम इक्विपमेंट लगवाए हैं। और इसका हमारा जो जो सोच थी वो ये थी कि जो लोग जो लोग यहाँ वहाँ, जो बच्चे हमारे यहाँ पे क्योंकि प्ले ग्राउंड कम है, जहाँ पे भी हमें छोटा सा स्पेस मिला वहाँ पे हमने ये इक्विपमेंट लगा दिए हैं ताकि बच्चों, बच्चे जो अपनी सेहत के प्रति जागरूक रहें।